Hello friends and dear students, आज हम बात करेंगे Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत magaldrate के बारे में, जो कि हमारे D Pharm first semester new PCI syllabus, जो कि हम ER 2020 के नाम से जानते हैं, उसके अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। हम लोग इस वीडियो में magaldrate का फॉर्मूला, उसकी preparation, categories, properties, uses, formulations and brand name इत्यादि के बारे में आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। magaldrate एक ऐसा कंपाउंड है जो कि जो पुरानी हमारी Pharmaceutical Chemistry की बुक्स हैं उसमें आपको जनरली देखने को नहीं मिल रहा, और कुछ कंट्रीज़ में इस पर बैन भी है, लेकिन ये काफ़ी अच्छा Antacid पुराने ज़माने में माना जाता था। कुछ कंट्रीज़ में भी ये बैन है, बट अपनी कंट्री में अभी भी ये अवेलेबल है और मिलता है आपको। फार्मूला की बात करें तो इसका ये एक मिक्सचर है आप कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर या एक कंपोजिशन है डिफरेंट एल्युमिनियम और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड्स का, इसलिए जो इसका फार्मूला है एज़ पर स्टैंडर्ड किताबें ये है aluminium ion five, magnesium ion ten, hydroxide ion thirty one और हमारे सल्फेट आयन दो और उसमें एक्स मात्रा में हमारा एच टू ओ या वाटर के आ, क्या नाम है कण। यहाँ पे अगर हम लोग ध्यान से देखें तो magaldrate जो है वो एक केमिकल कंपोजिशन है जहाँ पर एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होते हैं, कुछ सॉल्युबल सल्फेट्स आयन होते हैं, और ये सब कुछ जो है एक साथ जब मिलाया जाता है तो ये जिसका फॉर्मूला बनता है वो कुछ इस प्रकार से A L five M G ten O H thirty one S I four S I O four का होल ट्वाइस और एक्स एच टू ओ। तो इस तरीके का कुछ मिलता जुलता फॉर्मूला अगर है तो उसे हम लोग magaldrate के अंतर्गत रख सकते हैं। इसे हम लोग काफ़ी पुराने समय से एल्युमिनियम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मोनोहाइड्रेट के नाम से भी जानते हैं, या फिर इसे हम लोग हाइड्रेटेड मैग्नीशियम एल्युमिनियम जेल या हाइड्रेटेड एल्युमिनियम मैग्नीशियम एल्युमिनियम के नाम से भी जानते हैं, और हाइड्रोक्सी मैग्नीशियम एल्यूमिनेट के नाम से भी इसको कई बार बोला जाता है। magaldrate को अगर ध्यान से देखा जाए तो ये, जैसा मैंने भी कहा, हाइड्रोक्सी मैग्नीशियम एल्यूमिनेट कॉम्प्लेक्स है, और ये जब हमारे शरीर के अंदर जाता है तो जो हमारे गैस्ट्रिक एसिड है उस गैस्ट्रिक एसिड के साथ मिलने पर ये बहुत तेज़ी से कन्वर्ट होता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में और एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड में, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं कि ये एक स्लो एक्टिंग एंटी Antacid है और इसका प्रोलॉन्ग एक्शन हमें मिलता है for the for the counter acting the hyper acidity. तो ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड को प्रिपेयर करता है हमारे स्टमक में पहुंचने के बाद। बात करें कैटेगरी की बात करें तो ये एक गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल एजेंट है, आपके सिलेबस में भी इसी के अंतर्गत लिखा हुआ है, और ये एक मोर प्रिसाइसली की बात करें तो ये एक Antacid है। अगर Antacid आपको मैंने पहले भी बताया है, Antacid वो एजेंट्स होते हैं जो कि हमारे स्टमक में एक्स्ट्रा मात्रा में जो एचसीएल होती है, यानी हाइपर एसिडिटी अगर हो रही है, जिसे हम लोग हाइपर क्लोरहाइड्रिया भी कह रहे हैं, ऐसे कंडीशंस में इनको हम देते हैं। और ये जो एक्सेस मात्रा में एचसीएल प्रोड्यूस हुआ है स्टमक में, उसको काउंटर एक्ट करते हैं, उसको न्यूट्रलाइज करके अपना एक्शन जो है वो शो करते हैं, ताकि आपको जो एसिडिटी ज़्यादा होने की वजह से प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनसे आपको सोल्यूशन मिल जाए। बात करते हैं preparation की, तो इसका preparation कुछ पेटेंट्स में मुझे देखने को मिला, क्योंकि बुक्स में जनरली देखने को नहीं मिल रहा है। तो बहुत ही सबसे सिंपल जो एक मेथड है इसको बनाने का, कि हम लोग एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड को मैग्नीशियम ऑक्साइड इटसेल्फ या फिर मैग्नीशियम ऑक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का मिक्सचर या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को लेकर के उसको आपस में मिक्स करते हैं। जो हमारा एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का मिक्सचर है उसको भी वाटर में लेंगे, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का भी एक सोल्यूशन वाटर बनाएंगे। इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ी सी मात्रा में वाटर सॉल्युबल सल्फेट का कोई भी कंपाउंड मिलाएंगे जो कि वाटर सॉल्युबल हो। जैसे कि हम लोग ले सकते हैं एल्युमिनियम सल्फेट। जो एल्युमिनियम सल्फेट होता है वो एक सल्फेट कंटेनिंग कंपाउंड है जो कि वाटर सॉल्युबल होता है। तो इसको अच्छी तरह से जब आप मिक्स करेंगे बढ़िया से, काफ़ी देर तक इसको आपको मिक्स करना है, तो जिसकी वजह से एक magaldrate का पेस्ट जो है वो बन के आता है। ये जो पेस्ट है आप कह सकते हैं सेमी सॉलिड पेस्ट जो बन रहा है, इसको फिर हमें ड्राई करना होता है। अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसको हम लोग को फिल्टर करना पड़ता है। कोशिश करें कि हम ऐसे एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम ऑक्साइड या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो भी हम ले रहे हैं उसमें किसी तरह की कोई इम्प्योरिटी ना हो, तो हमें फिल्टर इत्यादि करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ड्राई करने के बाद जब हम इसे सुखा लेते हैं तो ये हमें पाउडर्ड फॉर्म में प्राप्त हो जाता है, जो कि क्रिस्टलाइन पाउडर के रूप में हमें देखने को मिलता है, जिसी को हम लोग magaldrate पाउडर के रूप में देखते हैं। बात करें Properties की, तो जैसा मैंने अभी कहा कि जो इसकी फिजिकल स्टेट है वो एक क्रिस्टलाइन पाउडर है। ये पाउडर फॉर्म में दिखता है जिसके क्रिस्टल्स हमको क्लियरली दिखाई देते हैं, तो इसीलिए हम इसे क्या बोलेंगे, क्रिस्टलाइन पाउडर। स्टेट की बात करें तो ये ऑफ वाइट, कुछ वाइटिश सा सफ़ेद रंग का या फिर थोड़ा सा हल्का सा पीलापन लिए हुए वाइट जो होता है, ऑफ वाइट जिसे हम कहते हैं, वो उस तरीके के कलर का हमको देखने को मिलता है। टेस्ट की बात करें तो इसमें कोई टेस्ट नहीं होता। हाँ, आप कहेंगे कि मार्केट में जो जेल्स अवेलेबल हैं उन जेल्स में तो टेस्ट होता है, बट उसमें हम लोग टेस्ट के लिए टेस्ट इन्हेंसर कुछ मिलाते हैं या कुछ टेस्ट एजेंट जो है उसमें डाला जाता है, फ्लेवरिंग एजेंट इत्यादि उसमें डाला जाता है, जिसका टेस्ट आपको मिलता है। इसका इटसेल्फ कोई टेस्ट जनरली नहीं होता। ऑर्डर की बात करें तो वो भी मुझे ढूंढने पे काफ़ी जगह नहीं मिला, एक दो जगह पर ये ऑर्डरलेस लिखा हुआ है, तो आप इसे ऑर्डरलेस ही मान सकते हैं। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो ये एक वाटर में इनसॉल्युबल कंपाउंड है जो कि पानी में नहीं घुलता और इथेनॉल या अल्कोहल इत्यादि में भी जनरली ये डिजॉल्व नहीं होता। लेकिन इसके जो मिनरल एसिड्स हैं, जनरली मिनरल एसिड जैसे कि डाइल्यूट एचसीएल का सोल्यूशन इत्यादि जो है उसमें ये आसानी से क्या हो जाते हैं, घुल जाते हैं। जब हम इनका वाटर में अगर एक सोल्यूशन बनाने की कोशिश करते हैं तो ये सस्पेंशन बनाता है, घुलते क्यों नहीं, क्योंकि ये इनसॉल्युबल है वाटर में, तो क्या बनेगा, सस्पेंशन। और इस सस्पेंशन को देखने पर वो जेल जैसा दिखता है, इसीलिए कई बार जो है magaldrate का हमको जेल जो है वो मार्केट में देखने को मिल जाता है।
अब बात करते हैं इसके Uses की, तो magaldrate जो है वो एक गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल एजेंट है, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बोला, और ये हमें Antacid तरीके से यूज़ होता है in the condition of gastric hyper acidity या हाइपरक्लोरहाइड्रिया, यानी जब किसी व्यक्ति के स्टमक में ढेर सारी मात्रा में एच सी एल प्रोड्यूस हो रहा होता है और वो यूज़ अप नहीं हो रहा होता, वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है, तो ऐसे कंडीशन में हम Antacid देते हैं और ये काफ़ी अच्छा Antacid के तरीके से अपना एक्शन शो करता है। इसलिए कुछ कंडीशंस हैं जो कि गैस्ट्रिक हाइपर एसिडिटी से जुड़ी हुई हैं, जैसे कि गैस्ट्रियाटिस, सिंपल गैस्ट्रिक या फिर आपका डिओडिनल अल्सर्स जो कि गैस्ट्रिक अल्सर्स हैं, पेप्टिक अल्सर्स हैं या डिओडिनल अल्सर्स हैं, या फिर गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लेक्स जिसे हम लोग जी आर ई डी भी बोलते हैं। ये क्या है? ये कंडीशन है जब आपका जो भोजन है वो उल्टी दिशा में चलने लगे या जो कंटेंट है स्टमक के वो बाहर की तरफ आए वापस से मुंह में, तो जिसकी वजह से आपके जो सीने इत्यादि की जो एरिया है या जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक है यहाँ जलन उत्पन्न होती है और अजीब सा जो टेस्ट जो है वो माउथ तक पहुँचता है। इस कंडीशन को हम लोग गैस्ट्रोइसोफेजल रिफ्लेक्स बोलते हैं। आप इसको थोड़ा बहुत वॉमिट जैसा भी मान सकते हैं। तो इस कंडीशन का भी ट्रीटमेंट जो है हम लोग इससे करते हैं, क्योंकि एक्स्ट्रा मात्रा में जब एच सी एल होती है तो इस तरीके की कंडीशन जो है वो हमको देखने को मिलती है। तो Antacid है तो इन सभी चीज़ों से हमको क्या करेगा, रिलीव करेगा। एक और ज़रूरी बात है कि क्योंकि ये मैग्नीशियम कंटेनिंग इसमें कंपाउंड्स हैं, इस वजह से ये हमारी मैग्नीशियम डिफिशियंसी में भी यूज़ किया जाता है। और हाइपरफॉस्फेटेमिया जो है, जब किसी व्यक्ति के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में फॉस्फेट आयंस हों तो उस कंडीशन में भी इसका प्रयोग जो है हम लोग कर सकते हैं। बात करें स्टोरेज कंडीशन की, तो इसका जो स्टोरेज है, जो इसकी टैबलेट्स इत्यादि आती हैं उनका स्टोरेज तो दस से पंद्रह डिग्री सेल्सियस के बीच में ही रखते हैं, लेकिन जनरली इसको हम लोग टेम्परेचर जो है वो 25 डिग्री 30 डिग्री से नीचे ही रखा जाता है और इसे क्लो, वेल क्लोज कंटेनर्स के अंदर रखते हैं। इसे डायरेक्टली लाइट के साथ, हीट के साथ या एयर के साथ इसको हमें बचाना होता है कि इसका उस तरीके से किसी तरीके से मतलब किसी भी तरीके से इसका लाइट, एयर या हीट के साथ कोई कांटेक्ट ना हो। तो इसीलिए हम ऐसे वेल क्लोज कंटेनर्स में और ठीक ठाक टेम्परेचर में, तो 25 डिग्री से नीचे टेम्परेचर पे इसको रख सकते हैं। कुछ इसके जो सोल्यूशंस हैं उनको हम लोग जैसे जेल इत्यादि जो है इनके, उनको हम रेफ्रिजरेटर्स के अंदर भी पैक कर सकते हैं। बात करें फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस की, तो जनरली हमें magaldrate का सस्पेंशन देखने को मिलता है। जो पाउडर्ड हमारा magaldrate है उसको जब हम लोग वाटर में डिजोल्व करते हैं या वाटर के साथ लेते हैं तो वो सस्पेंशन का फॉर्मेट करता है। इसे हम लोग magaldrate जेल के रूप में भी देख सकते हैं, कुछ जगहों पे आपको देखने को मिलेगा formulation. और ख़ास बात यह है कि इसे जनरली जो formulation मार्केट में आते हैं वो अकेले इसके नहीं आते, इसमें सेमीमेथिकोन जो है ज़रूर मिला होता है। तो सेमीमेथिकोन और magaldrate का जेल है, magaldrate और सेमीमेथिकोन के टैबलेट्स हैं, सिरप्स हैं, इन दोनों के सस्पेंशंस हैं, ये दोनों एक साथ ही मिक्स करके ही आपको जनरली देखने को मिलते हैं। मार्केटेड brands की बात करें तो कुछ brands जो आपके आसपास की दुकानों में खास करके इंडियन सब कॉन्टिनेंट्स के अंदर आपको देखने को मिल सकते हैं, वो है हमारे एक्सिक्स जो।
जो कि एक सिरप है, मर्क रेमेडीज़ के द्वारा बनाया जाता है। दूसरा हमारा आरसिड है जो कि एक सस्पेंशन फॉर्म है जो कि आर्गन रेमेडीज़ के द्वारा आता है। आरसिड की टैबलेट्स भी आती हैं जो कि टैबलेट फॉर्म में हमें आर्गन रेमेडीज़ कंपनी के द्वारा प्राप्त होती हैं। एक्सीकूल के नाम से आता है Axis life sciences private limited का, जो कि एक सस्पेंशन के फॉर्मेट में है। Magaldrate और सेमीमेथिकोन की टैबलेट आती हैं यूनिकोर की, जो कि चार सौ एम, चार सौ अस्सी प्लस ट्वेंटी के formulation में है, यानी कि दोनों को अगर देखा जाए तो पाँच सौ एम जी की टैबलेट है जिसमें चार सौ अस्सी हमारा magaldrate है और सेमीमेथिकोन जो है वो, अ, ट्वेंटी है। और मेरी जेल सस्पेंशन है जो कि इंड स्विफ्ट लिमिटेड के द्वारा आता है। इन सब में भी आपको सेमीमेथिकोन देखने को मिलेगा, यानी ये अकेले नहीं मिलेगा आपको, ये सस्पेंशन हो, सिरप हो, टैबलेट के फॉर्म में हो, ये हर जगह पर आपको सेमीमेथिकोन के साथ ही ड-, मिलेगा। अ, क्योंकि ये हमने पहले भी बताया था सेमीमेथिकोन जब रहती है तो वो आपके, अ, क्या नाम है antacids पे, कॉम्बिनेशन Antacid का एक एग्जांपल इसको हम कह सकते हैं। बात करें brands की, अदर brands हैं जो कि बुक्स में भी आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि रायोपेन है, बहुत ही फेमस ब्रांड है, लाइसोपेन है, अ, लौसियम है और मैनोसे, अ, माउसॉन है, ईटीसी, ये सब भी brands हैं जहां पर हमें, अ, जो है magaldrate देखने को मिलता है। कुछ कंट्रीज़ में मैग-, अ, magaldrate अभी, अ, बैन हो चुका है, जैसे खास करके यूएस कंट्रीज़ की बात करें तो यूएस के पास, अ, जो है यूएस, अ, एफडीए ने इसको बैन कर रखा है as a antacid use है, लेकिन अभी बहुत सारे वर्ल्ड में डिफरेंट कंट्रीज़ में खास करके इंडिया इत्यादि में ये अभी भी मार्केट में हमको अवेलेबल होता है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक magaldrate, जो कि हमारे diploma in pharmacy first year new syllabus के हिसाब से था। जो सिलेबस में जो चीज़ें पूछी जाती वो, अ, इसके बारे में ढूंढने में बड़ी दिक्कत हो रही थी क्योंकि ये पुरानी किताबों में जनरली नहीं मिलता है। फिर भी मैंने जो जानकारी थी वो इकट्ठा करके आपके सामने रखी है। अगर इससे भी रिलेटेड कोई और प्रश्न है आपके दिमाग में तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसको आंसर करने की कोशिश करूंगा। अ, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।